वेलकम टू रेश वर्ल आज मैं आपको मैबलीन नियॉक मैट फिनिश क्रीमी लिप्स्टिक का रिव्यू देने वाली हूँ इस लिप्स्टिक का कलर सेंसेशनल काफी क्रीमी है जो हमारे लिप्स को कमफर्टेबल और मोस्टराइजिंग रखता है ये मैबलीन लिप्स्टिक क इसमें काफी एक्सपेंसी और प्यॉर ओईल होते हैं जो हमारे लिप्स को हाइट्रेटेड बनाके रखता है जिससे हमारे लिप्स में एक पॉफेक्ट फिनिश आता है और काफी कमफर्टेबल फिल कराता है ये मैबलीन का नियॉक लिप्स्टिक फ्रेंस मेरा शेड नमबर आते हैं फ्रेंस जो कि काफी पिग्मेंटेड होते हैं इसमें डिफ्रेंट टाइप्स के रेड कलर होते हैं और डिफ्रेंट टाइप्स के न्यूट न्यूज कलर होते हैं तच अब स्पाइस जैसे वेरियस कलर हैं जो कि आप अपने चॉइस के हिसाब से इसे पर्चेस कर सक करते हो तो यह काफी मकमली और अनोखा मैट फिनिश एहसास कराता है फ्रेंस मैं आपको इससे दिखाती हूं यह वन स्वाइप में ही कितना अच्छा और कमफर्टेबल एक पिग्मेंटेट कलर दे रहा है जो कि मेरा फेवरेट कलर है यह यह मैबलीन का लिप्स्टिक ना सुखाने वाला और ना तूटने वाला लिप्स्टिक है जो कि पूरा दिन हमें कमफर्टेबल फिल कराता है इस लिप्स्टिक की खास बाते यह है कि इसमें हनी को मॉस्टराइजिंग मेबलीन लिप्स्टिक कलर में मिक्स किया जाता है ताकि यह हमारी लिप्स को पूरे ट आप इस लिप्स्टिक को अपने लिप्स पे अपलाई करते हो तो यह easily slide हो जाती है, चाहे आपकी लिप्स ड्राइ हो या चैप्ड हो. इस creamy matte lipstick को आप मैबलिन की lip balm के साथ भी merge करके अगर लगाते हो तो यह काफी अच्छा matte finish देता है और यह काफी अच्छा feel कराता है. अगर आप मैबलिन के lip balm को और मैबलिन के lipstick को दोनों को ही अगर एक साथ merge करते हो तो जो मैबलिन का lip balm है वो हमारे lip को hydration देता है और अगर इस lip balm के उपर हमने यह मैबलिन का lipstick लगाया तो इसके अंदर की जितनी भी properties हैं वो दोनों merge होके एक काफी अच्छा ultimate care देती है हमारे lips क प्रेंस में तो आपको यही recommend करूंगी आप lipstick apply करने के पहले एक मैबलिन का lip balm भी apply करें और apply करने के बाद यह हमें एक अच्छा और comfortable feel कराता है अगर आपको मेरे यह मैबलिन का review अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को फ्रेंस लाइक करना मेरे चैनल को subscribe करना और मेरे वीडिय रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ठैक्स फ्रेंस और मेरी बहुत सारी वीडियो जो की आप तक मैं पहुचाना चाहती हूं और अगर आपको किसी भी product का review चाहिए तो आप comment box में लिख सकते हो फ्रेंस और अभी मैं sugar pop का lip balm purchase किया है मैंने उसका भी review आप लोगों को जल्दी देने वाली हूँ थैंक्स धन्यबाद फ्रेंस